पंद्रह हजार का यार ओप्पो का फोन कभी सोच सकते थे कि यार रिकमेंड करने लायक होगा। यहाँ पे मेरे पास OPPO K10 जो कि यार पंद्रह हजार की प्राइसिंग में आता है, आप इसको डिस्काउंट वगैरह लगा के तेरह चौदह तक ले सकते हो। इसको यूज करते हुए मुझे यार सात दिन से ज्यादा हो चुके हैं। आज की वीडियो में इसका फुल टू फाइनल रिव्यू देने वाला हूं, आपको किस तरीके का मिलता है, क्या चीज अच्छी है, क्या चीज बुरी है। अगर आपको इसके फोन के साथ ना Redmi Note 11 का कंपैरिजन देखना है तो वो मैंने ऑलरेडी बनाया, लिंक उसका मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, पूरी चीजें मैंने एक्सप्लेन करी है, तो वो जाके आप उधर देख सकते हो। बात करते हैं इस फोन के बारे में। सबसे पहले ना यार मैं ये लिटरली जरूर से कहूंगा कि अब पता नहीं ओप्पो वन प्लस हो गया है कि वन प्लस ओप्पो जैसा हो रहा है, क्योंकि दोनों तो मर्ज हो गए हैं और इसमें फील भाई वन प्लस वाली पूरी देखने को मिलती है। मैंने एक दो लोगों को और को भी दिखाया ना, कह रहा था यार ये तो वन प्लस जैसी फील दे रहा है। जिनके पास वन प्लस का वो लेटेस्ट लॉर्ड वाला फोन है, नॉर्ड पुराना वाला भी है, उनको यार फील वही आ रही थी। और पर्सनली मैं भी कहूंगा यार नॉर्ड वाली फील जरूर से इसके अंदर आपको देखने को मिलेगी। एक तरीके से आप कह सकते हो थोड़ी सी प्रीमियमिश वाली जो है वाइब है ना, आपको यहाँ पे देता हुआ मिलेगा। बैक से प्लास्टिक मिलता है लेकिन मैट फिनिश के साथ आता है, तो स्क्रैचेस वगैरह आपको नहीं देखने को मिलते हैं। कर्व डिजाइन के साथ आता है, ऊपर डुअल टोन टाइप ऊपर थोड़ा सा आपको देखने को मिलेगा, तो थोड़ा सा एक फंकी सा अलग सा लुक भी देता है। ऊपर से शटल डिजाइन भी आपको देखने को मिल जाता है। इन हैंड फील काफी अच्छा है, काफी लाइट वेट आपको ये फोन देखने को मिलता है। वन हैंड यूज इसके अंदर आप आराम से कर सकते हो। ओवरऑल बिल्ड एंड डिजाइन के मामले में मुझे तो काफी ज्यादा सही लगा है, पतला भी है, हल्का भी है, तो ये चीज आपको एक काफी बेटर मिलती है। बाकी इसके अंदर आपको डुअल माइक का सपोर्ट भी मिल जाता है, three point five M jack भी मिल जाएगा और डेडिकेटेड सिम स्लॉट मिलता है। लेकिन यार यार ये पे फाइव जी फोन नहीं आपको देखने को मिलेगा, ये है फोर जी फोन और इसके अंदर फोर जी प्लस का यार अभी तक मुझे सिग्नल नहीं आया है, यानी फोर जी प्लस को सपोर्ट नहीं करता है। यूएफएस टू पॉइंट टू की स्टोरेज देता है। अब देखो ऑन पेपर आपको यहाँ पे ये देखने को मिलता है स्नैपड्रैगन 680। पर्सनली मेरा इतना फेवरेट चिप नहीं है, लेकिन हाँ पंद्रह हजार से नीचे के लिए यार डिसेंट सा आपको चिप मिल जाएगा। एक चीज मैं पहले क्लियर कर दूं, अगर आप गेमिंग के लिए सोच रहे हो ये स्मार्टफोन मत लेना। एक तो यार देखो जायरोस्कोप में डिले भी मुझे देखने को मिला है और 680 में इतनी हाई सेटिंग में आप गेम प्ले भी नहीं कर सकते। लो सेटिंग में भी वो करोगे ना तो उसमें भी यार फ्रेम ड्रॉप्स आपको काफी देखने को मिलेंगे और गेमिंग के लिए मैं पर्सनली रिकमेंड नहीं करता हूं। अगर आप हल्की फुल्की वाली गेमिंग मान लो यार कभी आपका आधी घंटा खेलने का मन हुआ तो कभी खोल के खेल लिया टाइम पास करने के लिए, वो आप इसके अंदर कर सकते हो। हीटिंग वगैरह आपका इशू वहां पे वो ये नहीं देगा, वो चीज में आप बस यहाँ पे मान सकते हो। हाई गेमिंग के लिए आप मत लेना। लेकिन हाँ डे टू डे यूजेस की बात करूं ना तो सबसे पहले आप एंटुटू स्कोर देख लो, गीकबेंच देख लो, इवन सीपीयू थ्रॉटलिंग देख लो, बहुत ज्यादा स्कोर नहीं करता है। लेकिन यार जो डे टू डे में मक्खन की तरह चलता है वो मैं काफी ज्यादा सरप्राइज हूं। मतलब मैं इतना कह सकता हूं पंद्रह हजार के अंदर मुझे ये सबसे बेस्ट फोन लगा है जिसके अंदर बहुत ही कम आपको शटल लैग्स देखने को मिलेंगे, बहुत ही कम जिटर्स देखने को मिलेंगे। अगर आप ui में भी कहीं स्क्रॉलिंग भी कर रहे हो, ट्विटर में भी चला रहे हो, ऐप ओपनिंग भी देख रहे हो, क्लोज कर रहे हो, उस ऐप के बिटवीन में स्विच भी कर रहे हो, बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। एक तो यार बेस 6 और एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला है, यूएफएस 2.2 की स्टोरेज भी है, उसके साथ 680 का कॉम्बिनेशन काफी अच्छा यहाँ पे है और ऑप्टिमाइजेशन मैं कहूंगा एक नंबर आपको इसकी देखने को मिल जाएगी। डे टू डे वाले यूजर्स में ना आपको कोई भी कहीं से कहीं तक दिक्कत मेरे हिसाब से आपको ये नहीं देगा, बहुत ही आराम से आप इसका काम निकाल लोगे। बस हैवी टास्क में जैसे मैंने बोला ना वो इतनी अच्छी तरीके से आप यहाँ पे नहीं कर सकते। अब ui देखो उसके अंदर ColorOS देखने को मिल जाती है, फिर एंड्रॉइड 11 पे है।
पर्सनली देखो इसके अंदर यार सबसे बुरी चीज़ मुझे ये लगती है कि इन्होंने प्री इंस्टॉल ऐप बहुत ज़्यादा देते हैं और जो रहते हैं ना बहुत सारे कुछ कुछ आप उनको अनइंस्टॉल नहीं कर सकते, जैसे हॉट ऐप्स वगैरह इसमें अंदर दे दिए हैं, तो वो उस मामले में मैं कहूँगा यार थोड़ा इनको क्लीन करना चाहिए, क्योंकि यार प्रीमियम भी चार्ज कर रहे हैं ये। आप सोचो अगर Redmi Note 11 से थोड़ा सा कंपेयर करो तो वो चीज़ इधर थोड़ी सी क्लीन इनको करनी चाहिए। वो अगर क्लीन करते तो उसके अलावा मुझे ui से कहीं भी कहीं तक दिक्कत नहीं है, क्योंकि ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी मस्त देखने को मिलता है। मुझे कोई ऐसा मेजर बग्स वगैरह भी नहीं देखने को मिले। डे टू डे यूज में फीचर्स वगैरह भी आपको काफ़ी सारे इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं, तो आपका काम बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे ui निकाल देती है। और इस ColorOS में एक काफी यूनिक फीचर मिलता है, जैसे कि अभी आप मेरी यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हो, अगर आपके पास यूट्यूब प्रीमियम सब्सक्रिप्शन नहीं है, आप बैक जाओगे तो वीडियो बंद हो जाती है, तो इसके अंदर बैकग्राउंड प्ले का फीचर मिलता है। ये सिमिलर फीचर MIUI में भी देखा है, लेकिन इसके अंदर एक कदम आगे जाता है ना, ये ऐप को क्लोज करता है, स्क्रीन को लॉक नहीं करता है। यानी आपके बैकग्राउंड में म्यूजिक सुनते रहो, मेरी वीडियो देखते रहो और साथ ही साथ आप अपनी मल्टीटास्किंग कर सकते हो without taking YouTube premium subscription. ये कितना मस्त यहाँ पे देखने को मिलता है यार। बस इसके अंदर भी गूगल डायलर मिलता है और कॉल रिकॉर्डिंग टाइम बोल देती है गूगल वाली आंटी जी की कॉल रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी है भैया, वो चीज़ आपको देखने को। बस क्लियर कट यही है कि अगर आप हैवी टास्क चाहते हो तो वो उसके तरफ आप मत जाना, अगर आप डे टू डे वाले आराम वाले अच्छे तरीके से टास्क करना चाहते हो तो वो आप इसके अंदर बहुत ही मक्खन तरीके से कर पाओगे। बाकी डिस्प्ले यार देखो 6.59 इंच की आपको फुल एच डी प्लस 90 हर्ट्ज की एल टी पी एस टेक्नोलॉजी वाली डिस्प्ले देखने को मिलती है। डिस्प्ले क्वालिटी काफी क्रिस्प आपको देखने को मिलेगी। सबसे ज्यादा काफी अच्छे डीज ब्लैक्स भी इसके अंदर आ जाते हैं एलसीडी के हिसाब से, व्यूइंग एंगल भी काफी अच्छा आपको इसको देखने को मिलेगा। कलर रिप्रोडक्शन ओवरऑल बहुत ही सही आपको ऑन पॉइंट देखने को मिलता है। थोड़े से सैचुरेटेड कॉन्ट्रास्टिंग कलर जो कि दिखने में काफी अच्छे लगे ना, तो व्यूइंग वगैरह का एक्सपीरियंस आपको इसका काफी अच्छा यहाँ पे मैं कहूंगा देखने को मिलेगा। कैमरे का कटआउट हो गया या बेजल्स वगैरह भी हो गया तो मैं कहूंगा काफी पतले आपको देखने को मिल जाते हैं, एवरेज टाइप के आपको देखने को मिलेंगे। ओवरऑल एलसीडी का जो एक्सपीरियंस है यहाँ पे डिस्प्ले का एक नंबर आपको देखने को मिलेगा एलसीडी के हिसाब से मैं कह रहा हूं। एमोलेड वाली तो वो चीज अलग हो जाती है। उसी के अलावा आउटडोर ब्राइटनेस की बात करूं तो आई थिंक अराउंड 500 निट्स की यहाँ पे ब्राइटनेस मिलती है, विजिबल हो जाता है आउटडोर में, लेकिन हाँ अगर आप एकदम डायरेक्ट सनलाइट में जाओगे थोड़ा सा अगर आपको जोर जरूर से लगाना पड़ेगा। एलसीडी के हिसाब से 500 निट्स के आसपास आपको यहाँ पे मिलती है, डिसेंट सी मैं कहूंगा आपको मिल जाएगी। एक चीज जरूर से आपको बता दूं कि 680 की कैपेबिलिटी का इशू है, तो इसके अंदर ना ही आप 4K वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, ना ही 4K वीडियो देख सकते हो। 1080p 60 FPS से ऊपर वीडियो आप नहीं देख पाओगे, एचडीआर वीडियो भी इसके अंदर नहीं देख सकते। लेकिन हाँ आप फुल एचडी वाली वीडियो वगैरह देख लो, वाइड वन एल वन का सर्टिफिकेट भी आपको मिल जाता है। और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, तो क्विकली अनलॉक हो जाता है, मतलब कोई इशू आपको ऐसा देगा नहीं। और अगर आपको चाहिए यार कि मूवी वगैरह बहुत देखते हो तो इसके अंदर मिलता तो सिर्फ सिंगल स्पीकर है, लेकिन स्पीकर की ट्यूनिंग मैं कहूंगा काफी अच्छी करी हुई है, लाउड भी है और क्रिस्प भी आपको साउंड यहाँ पे आती है। तो अगर आप म्यूजिक वगैरह भी सुनते हो स्पीकर से बॉटम से ठीक मिलेगा। हालांकि डुअल होता तो मजा थोड़ा और मजेदार हो जाता, तो वो चीज थोड़ी सी कमी मैं कहूंगा यहाँ पे रहती है। बाकी हैप्टिक्स वगैरह भी आपको डिसेंट से एवरेज वाले यहाँ पे मिल जाते हैं। बाकी बात रहती है बैटरी की, तो देखो फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी मिल जाती है और आई थिंक यार यहाँ पे थोड़ी सी ऑप्टिमाइजेशन की कमी है। मेरे यार स्क्रीन ऑन टाइम में ऑलमोस्ट साढ़े छह घंटे के आसपास ही रहा है, जो कि मुझे लगता है थोड़ा सा कम है। अगर मैं Redmi Note 11 को देखूं जहां पे एट आवर प्लस तक चला जाता है, ये साढ़े छह से सात घंटे के बीच में रहता है, तो थोड़ी सी इसको ऑप्टिमाइजेशन को बैटरी की और जरूरत है। एंड साथ ही साथ अगर बात रही चार्जिंग की, तो तैंतीस वॉट की चार्जिंग मिलती है, वो मैं कहूंगा काफी सही है, एक घंटा सात मिनट के अराउंड ना फुल चार्ज आपके फोन को कर देती है, उधर कोई हीट वगैरह भी नहीं होता है, बस थोड़ा सा बैटरी में ऑप्टिमाइजेशन की और जरूरत है। और यहाँ पे मैंने कोई भी बैटरी सेवर मोड ऑन वगैरह नहीं किया था, तो उस हिसाब से आपको ये देखने को मिलता है। हालांकि एक दिन आपका यहाँ पे निकाल देगा। इन दी एंड बात आती है कैमरा की। अब देखो बैक में दिखने में तो लगते हैं कि काफी सारे कैमरा हैं, लेकिन है एक ही यार, वो 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर, बाकी 2 मेगापिक्सल का मोनोक्रोम वाला है, मैक्रो भी नहीं मिलता है। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा। अब जैसा कि मैंने आपको बताया ten eighty P thirty F P S से ऊपर आप वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह इसके अंदर नहीं कर सकते हो, तो वो एक थोड़ी सी लिमिटेशन मिलेगी। हालांकि यार कैमरास की बात करूंगा तो सबसे पहले यार 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा जो है ना, मैं कहूंगा यार इस प्राइस रेंज में बहुत ही सही आपको देखने को मिलता है, एकदम सही से क्रिस्प शॉट निकालता है, अच्छी डिटेल्स भी आपको निकल के आती है, डायनेमिक रेंज भी इसका काफी बेटर आपको देखने को मिलता है, लाइटिंग वगैरह को कंट्रोल भी काफी अच्छी तरीके से करता है। पोर्ट्रेट मोड का एज डिटेक्शन मैं कहूंगा ठीक ठाक सा है, इतना ज्यादा बेटर नहीं है, लेकिन यार चाहे आप इंडोर्स में खींच लो, आउटडोर हार्श लाइटिंग में खींच लो या लो लाइट में भी खींच लो, आपको ओवरऑल फ्रंट कैमरा सेल्फी से तो फोटोज वगैरह बहुत ही सही निकल के आती है। बैक कैमरे की बात करूंगा ना, यहाँ पे थोड़ा सा बग मैंने नोटिस करा है कि ये है ना कि अगर आप एआई मोड ऑन करते हो इमेज काफी ज्यादा कॉन्ट्रास्टिंग निकल के आती है। तो मैं एक आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आप ले रहे हो ना तो एआई मोड ऑफ करके ही फोटो खींचना, बहुत ही सही फोटो निकल आती है। आपको देखो डायनेमिक रेंज भी काफी अच्छा इसका देखने को मिलेगा, डिटेल्स वगैरह भी काफी बेटर निकल के आती है, चाहे वो इंडोर्स हो या आउटडोर्स हो, कलर्स वगैरह भी काफी सही आपको मिलते हैं। ओवरऑल दिखने में भी यार फोटोज काफी ज्यादा मजेदार लगती है। इंडोर्स में के लिए आप यार नाइट मोड में शिफ्ट करके फोटोज खींचो तो और भी बेटर निकल के आती है। ओवरऑल कैमरा सेंसर आपको काफी सही देखने को मिलता है। जैसे मतलब बस एआई मोड ऑफ कर दो, आपको 50 मेगापिक्सल बहुत ही सही फोटो निकाल के दे देगा। ओवरऑल देखो अगर मैं बात करूं पैकेज के हिसाब से 15,000 में देखो बेस्ट वैल्यू फॉर मनी वाली डील तो ये बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलती है, जहां पे Redmi Note 11 AMOLED display वगैरह आपको दे रहा हो, अल्ट्रा वाइड कैमरा भी दे रहा हो, जो कि ये मिस करता है। उस हिसाब से देखोगे तो बेस्ट डील नहीं है, लेकिन अगर आप ओप्पो की ब्रांडिंग के हिसाब से अगर आप लगा के देखोगे डिसेंट मैं कहूंगा आपको डील मिल जाती है। अगर आप देखो कार्ड ऑफर लगा के ना मेरे मानो तो 13 या 14 तक आपको मिल जाता है। उधर तो यार जैसे कि कुछ चीजें आपकी प्रायोरिटी में अगर है कि अच्छा लुक्स वगैरह हो या आपको डिस्प्ले भी ठीक ठाक चाहिए एंड कैमरास भी आपको सेल्फी कैमरा खास करके बेटर वाला चाहिए, परफॉर्मेंस के साथ स्मूथनेस भी होनी चाहिए, तो वो चीज आपको यहाँ पे ये ओप्पो जरूर से निकाल के देता है। ऐसी कोई भी चीज इसके अंदर वो नहीं है कि यार बहुत बेकार वाली टाइप हो, जैसे कि यार ये रेडमी में मुझे सेल्फी कैमरा एकदम बेकार टाइप का मिलता है, इसके अंदर वो चीज नहीं देखने को मिलती है। सारी चीजें अगर आप देखोगे ना एक बैलेंस्ड फॉर्म में आपको करके यहाँ पे दी हुई है। बस यही है कि यार प्राइस पॉइंट में किस हिसाब से आपके बजट में फिट बैठता है वो आप प्रायोरिटी लिस्ट के हिसाब से अपनी बना के रख सकते हो। मेरे हिसाब से अगर ना ये 14-13 में आपको मिलता है बहुत ही सही डील है, बेस वेरिएंट छह एक सौ अट्ठाईस के साथ, तो वो चीज एक काफी अच्छी हो जाती है। अगर आपका इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है कमेंट में ड्रॉप जरूर से करना। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, आपको मिलूंगा एक और वीडियो के साथ, और अभी तक आपने चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो वो भी कर देना। ठीक है, बाय बाय।